Ration card Bharat सरकार द्वारा गरीब और जरूरतमंद लोगों को सस्ते दामों पर खाद्यान्न उपलब्ध कराने के लिए जारी किया जाने वाला एक महत्वपूर्ण दस्तावेज है। हाल ही में सरकार ने Ration Card धारकों के लिए एक नई अनिवार्यता शुरू की है, जिसे eKYC electronic know your customer कहा जाता है। यह प्रक्रिया Ration Card को आधार कार्ड से जोड़ने और उसकी पुष्टि करने के लिए है। Ration Card KYC एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा Ration Card धारक के व्यक्तिगत विवरण और पहचान की इलेक्ट्रॉनिक रूप से पुष्टि की जाती है। इस प्रक्रिया में Ration Card को आधार कार्ड से जोड़ा जाता है और कार्ड धारक के बायोमेट्रिक डेटा, जैसे फिंगरप्रिंट या आइरिस स्कैन, को सत्यापित किया जाता है। KYC का मुख्य उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि Ration Card का लाभ वास्तविक लाभार्थियों तक ही पहुंचे और किसी प्रकार की धोखाधड़ी या दुरुपयोग न हो। इससे सरकार को सही लाभार्थियों की पहचान करने और उन्हें लक्षित करने में मदद मिलती है। सरकार ने Ration Card की KYC के लिए एक निश्चित समय सीमा तय की है। वर्तमान में KYC की अंतिम तिथि 30 सितंबर 2024 निर्धारित की गई है। इस तारीख के बाद जिन Ration Card धारकों ने अपनी KYC नहीं कराई होगी, उन्हें मुफ्त या सब्सिडी वाला राशन मिलना बंद हो जाएगा। यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि यह तारीख बदल सकती है, इसलिए नवीनतम जानकारी के लिए अपने स्थानीय राशन कार्यालय या सरकारी वेबसाइट से संपर्क करना उचित रहेगा।